आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे SAIL, Steel Authority of India Limited के बारे में। दो बड़ी खबर लेके आए हैं, सोमा मंडल जी के बारे में बताएंगे और साथ ही साथ में आपको बताएंगे कि क्या ये यहां से नीचे गिरने की तैयारी कर रहा है। Q3 की एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा है, क्या वो ऑलरेडी प्राइस इन हो चुकी है, क्या स्टॉक ओवरबोर्ड जोन में आ चुका है, क्या आपको यहां से प्रॉफिट बुक करना चाहिए। आइए चलिए विश्लेषण करते हैं, टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और बताएंगे आपको अपनी रणनीति कैसे आप इसको इसमें काम करना है। सबसे पहले हम बताना चाहते हैं, सेल को हमने अपने चैनल पर रिकमेंड किया था 32 के लेवल पर और जो हमारा 2 साल का टारगेट था वो ऑलरेडी अचीव हो चुका है। दोस्तों कंजर्वेटिव टारगेट बताते हैं बट एकदम सही सटीक आपको रिसर्च करके बताते हैं। सोमा मंडल जी जो है वो फर्स्ट वुमेन है जो at the top post for SAIL पे बनी है, पहली वुमेन महिला है जो चेयरपर्सन की तरह से काम करेंगी। तो ये न्यूज आपके लिए। <coughs> तो यहां पर आगे आने वाले समय में बहुत टाइम से सेल से जुड़ी हुई है और अब महारत्न कंपनी की जो ओवरऑल चेयरपर्सन रहेंगी वो सोमा मंडल जी रहेंगी। इनका ऑब्जेक्टिव क्लियर है कि इनको यहां पर डेप्ट को रिड्यूस करना है और साथ ही साथ में जो स्टील के प्राइस 12 साल की ऊंचाई पर है उसका फायदा उठाकर सेल को और ऊंचे लेवल पर लेके जाना है। तो ये अच्छी खबर है, इस हिसाब से अगर देखा जाए तो इनके लिए बढ़िया पोजीशन टाइमिंग बन रही है। अब देखिए Q3 का प्रोडक्शन भी बड़ा रोबोस्ट था इनका। कैसे कह रहे हैं, साल के आखिरी दिन में उन्होंने रिकॉर्ड प्रोडक्शन किया है, 15,000 टन एक ही दिन में सबसे ज्यादा प्रोडक्शन किया है जो, और उसके साथ में डिस्पैच भी किया है 16,000 टन का। तो राउरकेला प्लांट की अगर सिंपल बात की जाए जो सेल के द्वारा नियंत्रित किया जाता है, कोविड की प्रॉब्लम होने के बाद भी उन्होंने 4 लाख टन का प्रोडक्शन किया है मंथली लेवल पर। तो बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं, पूरी तरह से कंट्रोल किया है कोविड को और अपने एम्प्लॉयज को सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और सारे की सारी फैसिलिटी करने के बाद ये अचीवमेंट उन्होंने अचीव किया है। तो इससे क्लियर इंडिकेशन है, जब क्वार्टर में इतनी अच्छी प्रोडक्शन होगी, प्राइस ज्यादा है तो रेवेन्यू ज्यादा आएगा और साथ ही साथ में प्रॉफिटेबिलिटी भी ज्यादा आएगी Q3 की। तो Q3 का एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा बन चुका है और उसी वजह से शायद टेक्निकली ये ओवरबॉट जोन में आ चुका है। Please consult your financial advisor before investing in trading. अब अगर हम इसका टेक्निकल एनालिसिस करें तो देखिए आपको क्लियर कट पता लगेगा कि क्या हो रहा है। जब से इस न्यूज का आया है 55 रुपए से बढ़कर ये शेयर 74 रुपए का हो गया है। तो देखिए दोस्तों बहुत तेजी से बढ़ा है और बहुत ऊंचा बढ़ा है। यहां पर अगर देखें वॉल्यूम भी काफी दिनों से काफी बढ़ा है, 135 मिलियन शेयर बढ़े थे कल।
जो इन्होंने एक दिन पहले की जो कैंडल बनी है, परफेक्ट डॉजी तो नहीं है पर एक तरह से डॉजी बन चुकी है। ऊपर पे लग रहा है 75.60 75.70 के आसपास सप्लाई आ रही है। तो जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग के हिसाब से खरीदा होगा, 5 दिन में देखिए आराम से उनको करीब करीब 35% रिटर्न मिला है 5 दिन में। तो ये अच्छी पोजीशन बन चुकी है। यहां से लोग बाग शायद एग्जिट करने की कोशिश कर रहे होंगे। ये हमारा टारगेट था 2.5 साल का, जो अभी आपको 6 महीने के अंदर मिल गया है। दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपको रिसर्च कैसी लगती है हमारी टीम की। अब अगर हम यहां पर देखें बुलिंजर बैंड के बेसिस पर इसने पूरे नवंबर से बुलिंजर बैंड के अपर सेक्शन में टाइम स्पेंड किया और अभी पिछले 3 दिनों से ये इसकी क्लोजिंग जो हो रही है बुलिंजर बैंड के बाहर हो रही है। वॉल्यूम देखे जाए बुलिंजर बैंड का तो ये ऑलमोस्ट 60% आ चुका है यहां पर चार्ट का। तो इससे पता लगता है कि अब यहां पर गिरावट आने की संभावना है और गिरेगा तो इसका प्रोजेक्टाइल अगर देखा जाए तो 65 64 के आसपास आने की उम्मीद रहेगी इसकी गिरने के बाद में। दोस्तों यहां पर सतर्क कर रहे हैं, आरएसआई का लेवल 86 का है, 80 के ऊपर स्टॉक पॉइजन हो जाता है। आप प्लीज इस लेवल पर मत खरीदिएगा, इसको राइट लेवल हम आपको बता रहे हैं, वहां तक वेट कीजिए, आने दीजिए, आएगा तब खरीदिएगा। मैकडी ने बाय सिग्नल जनरेट किया है और मोमेंटम के साथ जनरेट किया है, तो ये ऑफ कोर्स आपको लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छा स्टॉक है। पर क्या ये लेवल यहां पर खरीदने के लिए बात है? नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर आप इसको यहां से मान के चलें कि जो फ्राइडे का लेवल था वो high point of the day रहेगा, तो यहां से अगर फिबोनाची आर्च निकालें तो जो सबसे पहला इसका सपोर्ट रहेगा वो 60 रुपए के आसपास रहेगा। तो अगर किसी तरह से इसने मीन लेवल को तोड़ा तो 60 रुपए तक भी ये जा सकता है। इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों। Q3 का रिजल्ट ऑलरेडी फैक्टर इन हो चुका है, जिस तरह से उम्मीद लग रही है। आगे आने वाले समय में यहां पर थोड़ा कंसोलिडेशन लगेगा, हमारे बताए हुए लेवल पर आप खरीदेंगे तो बेटर रहेगा और वहां से नीचे आपको 50 लेवल पर भी खरीदने के लिए सलाह करेंगे। कुछ कैश रखिएगा, अगर किसी वजह से 50 का लेवल आता है, अगर मार्केट में नीचे रिएक्शन आता है तो वहां पर उसको खरीद सकते हैं। दोस्तों हमारे चैनल का 5x5 rule हमेशा ध्यान रखिएगा। और अगर आपको स्टॉक मार्केट की लर्निंग करनी है तो उसके लिए आपको एक राइट मेंटर, राइट टीम चाहिए। हमारी टीम वही प्रोवाइड करती है day trading for Nifty future and option, bank Nifty future and option. अगर आप सीखेंगे साथ में, एक महीने का ट्राई कीजिए, 8,000 रुपए का फीस है, उसको एक तरह से ट्यूशन फीस की तरह से समझिए स्टॉक मार्केट में कैसे इंट्राडे में पैसे कमाया जाता है। आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.